हेलो दोस्तों, welcome to special study with Ram में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली DSSSB की भर्ती के लिए वेट कर रहे सभी कैंडिडेट जितने भी हों, चाहे पीजीटी के लिए वेट कर रहे हों, टीजीटी हो, पीआरटी हो, पीटी हो, एनटीटी हो, या फिर अदर्स टीचर रिक्रूटमेंट के लिए वेट कर रहे हो जो 2023 के लिए सैंक्शन की गई हैं, जिनमें से 16,500 प्लस पोस्टें DSSSB की तरफ से जारी की गई हैं। तो इस भर्ती से जुड़ी सारी लेटेस्ट अपडेट आपके साथ शेयर किया जाएगा कि कौन-कौन से कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए क्या उम्र सीमा होनी चाहिए, क्या सीटेट वाले भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, और इनके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो सारी लेटेस्ट अपडेट इस वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा, ऑल ओवर इंडिया लेवल से। एंड टीचर्स, खासकर DSSSB की तरफ से जितनी भी भर्ती रिलीज की जाती है उनको सबसे पहले अपडेट आपको प्रोवाइड कराया जाता है। यहाँ पे दोस्तों देख लें, जितनी भी वैकेंसियाँ खाली की गई हैं 16,546, जिसमें से देख लेते हैं दोस्तों जो vacancy position of teachers in school of direct of education GNCT of Delhi पर एज देख लें 1/3/2023 की अप्रूव में देख लें। असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के लिए जितनी वैकेंट सैंक्शन जो पोस्टें हैं 4061 हैं और नंबर ऑफ पोस्ट फील्ड की गई हैं 2982 और वैकेंट हैं 1079। असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए 153 और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए देख लें 10,956 पोस्ट अभी भी खाली। इनके अलावा टीजीटी स्पेशल एजुकेशन के लिए देख लें 961, कंप्यूटर टीचर के लिए 376, फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए 463, इनके अलावा म्यूजिक टीचर के लिए 182, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर 638, इनके अलावा देख लें टीजीटी डोमेस्टिक के लिए 368, ड्राइंग टीचर के लिए 572, योगा टीचर के लिए 496, लाइब्रेरियन के लिए 300 और टोटल देख लें जो वैकेंट पोस्टें हैं टोटल जो सैंक्शन की गई हैं 53,933, जिसमें से 37,387 फील्ड की गई हैं और 16,546 अभी भी इतनी सारी पोस्टें खाली हैं जो 2023 में आपको देखने को मिलेगी। दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से भी इसको निर्देश दिया गया है DSSSB को कि जल्द से जल्द इन वैकेंसियों को भरा जाए, जल्द से जल्द इनका एडवर्टाइजमेंट निकाला जाए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो कैंडिडेट हैं और वेट करते हैं कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो जो असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के लिए बता दें दोस्तों, यदि पेपर नंबर, यदि आप पीआरटी के लिए फॉर्म अप्लाई करना सोच रहे हैं तो आपको सीटेट का पेपर नंबर फर्स्ट क्वालिफाई होना चाहिए। यदि टीजीटी पे फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका पेपर नंबर 2 क्लियर होना चाहिए, तभी फॉर्म को अप्लाई आप कर सकते हैं। इनके अलावा आपके पास क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ प्लस या आपका बीएड हो या डीएड हो तो पीआरटी वाले या असिस्टेंट टीचर प्राइमरी का हो या असिस्टेंट टीचर नर्सरी का हो तो फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि ग्रेजुएशन प्लस बीएड हो और सीटेट का पेपर नंबर सेकंड हो तो आप टीजीटी के फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं उनके अनुसार। एंड इनके अलावा यदि पीआर पीजीटी में फॉर्म अप्लाई करना सोच रहे हैं तो उसके लिए सीटेट ज़रूरी नहीं है कि आप किए हों, आपके पास बीएड प्लस पीजी डिग्री होनी चाहिए तो फॉर्म को अप्लाई सब्जेक्ट वाइज कर सकते हैं। और इनके लिए उम्र सीमा देख लें, आपका तीस पीआरटी के लिए, पैंतीस साल आपका टीजीटी के लिए और चालीस साल आपका पीजीटी के लिए हो तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो सभी कैंडिडेटों के लिए ब्रिक ब्रेकिंग अपडेट आ चुकी है कि जल्द से जल्द दोस्तों शायद है कि आपको मार्च मंथ में ही इन सोलह हज़ार जो वैकेंट पोस्टें हैं तो नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। तब तक बने रहिए दोस्तों। यदि वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जल्द से जल्द आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.